नमस्कार, अपना इंडिया दुनिया की सबसे पुरानी सभ्यताओं को अपने आप में समेटे हुए है। मुश्किल वक्त के दौर में अपने इंडिया ने दुनिया भर में महारत हासिल की, अपनी रीति रिवाज और परंपराओं का संगम खुद भी देखा और दुनिया को भी दिखाया, क्योंकि अपना इंडिया ही तो है जो समृद्ध संस्कृति और विरासत का परिचायक है। लेकिन आज ये है इंडिया में बात कोरोना की मुश्किल घड़ी में उखड़ रही यूपी की राजनीति की होगी। तो हाजिर हूं मैं parul tyagi, ये है इंडिया में लेकर राजनीति का एक अनोखा संगम। कोरोना की दूसरी लहर ने इंडिया को जो जख्म दिया उन्हें भूलने में काफी वक्त जरूर लगेगा, लेकिन भरोसा है कि अपना इंडिया एक बार फिर कामयाबी की नई बुलंदियां खड़ी कर कर रहेगा। लेकिन सियासत का जो दौर मौजूदा वक्त में चल रहा है वो मुश्किल की हर घड़ी में इंडिया के लिए बहुत कुछ कह जाता है। यह है इंडिया में आज बात होगी यूपी की सियासत की। दरअसल देश में जैसे ही कोरोना की दूसरी रफ्तार कम हुई तो BJP ने यूपी में 2022 में होने वाले विधानसभा चुनाव की तैयारियों के दरवाजे खोल दिए। ऐसे में पिछले कई दिनों से चर्चाएं हैं कि uttar pradesh में मंत्रिमंडल का विस्तार हो सकता है या फिर uttar pradesh में कोई बड़ा फेरबदल हो सकता है। ऐसे में कई कयास लगाए जाने लगे कि क्या यूपी में उप मुख्यमंत्री बदले जा सकते हैं। इन सबके बीच अब यूपी की राजनीति में एक नाम सबसे ज्यादा सामने आ रहा है और चर्चा में है, वो नाम है arvind sharma। arvind sharma का नाम बार-बार क्यों लिया जा रहा है बताएंगे आपको, लेकिन उससे पहले जान लेते हैं कि आखिर ये पूरा मामला क्या है। दरअसल uttar pradesh में पिछले दो हफ्ते से जिस तरह से राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और BJP के केंद्रीय नेताओं की बैठकों का दौर चल रहा है, उससे यूपी की राजनीति में बड़ी हलचल मची हुई है। सरकार और संगठन में बदलाव की संभावनाओं के बीच दोनों स्तरों पर नेतृत्व परिवर्तन तक की चर्चा जोरों पर होने लगी। हालांकि जानकारों को इसके बावजूद किसी बड़े बदलाव की उम्मीद नहीं दिख रही है। इन सबके बीच यूपी की राजनीति में एक महत्वपूर्ण नाम फिर चर्चा में आ गया है, जिसे चार महीने पहले अल्का पिंड की भांति यूपी की राजनीति में उतारा गया था। उनके जरिए बड़े बदलाव की संभावना भी जताई गई थी। ये नाम है पूर्व नौकरशाह और प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi के बेहद करीबी माने जाने वाले अरविंद कुमार शर्मा। अब बताते हैं आपको कि आखिर अरविंद कुमार शर्मा कौन है और क्यों बार-बार उनका नाम चर्चा में आ रहा है। कौन है arvind sharma?
शर्मा ने इसी साल जनवरी में अपने रिटायरमेंट से महज कुछ दिन पहले इस्तीफा दे दिया था। इसके बाद वो BJP में शामिल हो गए और देखते ही देखते उन्हें BJP ने विधान परिषद के जरिए सदन में भी भेज दिया। इस वजह से राजनीतिक गलियारों में ये चर्चा उठ खड़ी हुई कि राज्य सरकार में बड़े बदलाव की तैयारी हो रही है। राजनीतिक पर्यवेक्षकों ने ये तक कह दिया कि arvind sharma मुख्यमंत्री भी बनाए जा सकते हैं। हालांकि उनके डिप्टी सीएम या फिर गृह जैसे महत्वपूर्ण विभागों के साथ कैबिनेट मंत्री बनने की चर्चाएं ज्यादा विश्वसनीय तरीके से की गई। इस काल्पनिक बदलाव की वजह सीधे तौर पर यह बताई गई कि इसका मकसद मुख्यमंत्री yogi adityanath के प्रभाव को कम करना या फिर उनकी कथित मनमानीपूर्ण कार्यशैली पर रोक लगाना है। लेकिन चार महीने बीत जाने के बावजूद arvind sharma को ना तो मंत्री परिषद में जगह दी गई और ना ही कोई अन्य महत्वपूर्ण जिम्मेदारी।
कोरोना पर काबू पाने के लिए वाराणसी मॉडल को लगातार BJP प्रमोट कर रही है। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi के संसदीय क्षेत्र वाराणसी को लेकर एमएलसी arvind sharma को वाराणसी का ये मॉडल सौंप दिया गया है और बताया जा रहा है कि ये पूरी तरह से कारगर साबित होगा, क्योंकि इसको लेकर लगातार arvind sharma काम कर रहे हैं। arvind sharma को प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने ही कोरोना के बढ़ते मामलों को लेकर वाराणसी भेजा था और कुछ महीनों में ही पूर्व नौकरशाह ने इस पर काम किया और जो बद इंतजामी कोरोना को लेकर वाराणसी में थी उसे ठीक किया, साथ ही साथ इसे एक कारगर मॉडल साबित किया है।
अब यूपी के कई जिलों में कोविड 19 कंट्रोल के वाराणसी मॉडल पर ही अमल करने पर जोर दिया जा रहा है। हाल ही में यूपी के कई जिलों का दौरा कर चुके मुख्यमंत्री yogi adityanath ने जिलाधिकारियों को वाराणसी मॉडल पर ही काम करने के निर्देश दिए थे, जिस पर काम चल रहा है। लेकिन वाराणसी मॉडल के विस्तार और फोकस को ध्यान से देखें तो उसमें एक खास तरह की राजनीति भी समझ आने लगी है। arvind sharma अपने वाराणसी मॉडल के साथ उन्हीं इलाकों में सक्रिय नजर आते हैं जो बरसों से मुख्यमंत्री yogi adityanath के सबसे ज्यादा प्रभावी क्षेत्र वाले माने जाते हैं। इसीलिए राजनीतिक पर्यवेक्षकों ने ये तक कह दिया कि arvind sharma मुख्यमंत्री भी बनाए जा सकते हैं। हालांकि उनके डिप्टी सीएम या फिर गृह जैसे महत्वपूर्ण विभागों के साथ कैबिनेट मंत्री बनने की चर्चाएं ज्यादा विश्वसनीय तरीके से की गई हैं। इस काल्पनिक बदलाव की वजह से सीधे तौर पर यह बताई जा रही है कि इनका मकसद मुख्यमंत्री yogi adityanath के प्रभाव को कम करना या फिर उनकी कथित मनमानी पूर्ण कार्यशैली पर रोक लगाना है। लेकिन चार महीने बीत जाने के बाद भी arvind sharma को ना तो मंत्री परिषद में जगह दी गई और ना ही कोई अन्य महत्वपूर्ण जिम्मेदारी। हालांकि जब ऐसी अटकलें तेज हो गई कि हो सकता है सीएम योगी को पद से हटा दिया जाएगा, इसको लेकर मुजफ्फरनगर में महंत लोगों ने मीटिंग के माध्यम से BJP को चेतावनी दे डाली। महंतों का साफ तौर पर कहना है कि अगर मुख्यमंत्री के पद से योगी को हटाया गया तो महंत लोग लखनऊ का घेराव करेंगे। मुजफ्फरनगर के सुख तीर्थ नगरी में महामंडलेश्वर गोपाल दास जी महाराज महंत का कहना है कि yogi adityanath द्वारा अच्छा कार्यकाल चलाया जा रहा था और साथ ही महंत लोगों का कहना है कि अगर uttar pradesh के मुख्यमंत्री yogi adityanath को BJP सरकार मुख्यमंत्री पद से हटाती है तो उन्हें देश का प्रधानमंत्री बनाया जाए। वहीं देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi को उन्होंने एक अयोग्य प्रधानमंत्री तक बता दिया और yogi adityanath की जमकर तारीफ की।
माननीय मुख्यमंत्री योगी जी बहुत ही अच्छा कार्य कर रहे हैं प्रदेश के लिए और सभी समाज के लिए, किसी एक समाज के लिए, सभी समाज के लिए बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं। ये बहुत ही दुर्भाग्य की बात होगी अगर ऐसा हुआ। पहले तो ऐसा हो ही नहीं सकता, अगर ऐसा हुआ तो बहुत दुर्भाग्यपूर्ण होगा हमारे प्रदेश के लिए और पूरे देश के लिए। क्यों हमारा uttar pradesh मानो 35% में अकेला uttar pradesh है देश के लिए। जो यहाँ से N P M L A बन के जाते हैं वही केंद्र की राजनीति को तय करते हैं यहाँ uttar pradesh के ही। तो
अगर योगी जी को हटाया जाता है किन्हीं कारणों के चलते, तो आपकी किस तरह की प्रतिक्रिया होगी, आप किस तरह से विरोध जाहिर करेंगे?
हमारी प्रतिक्रिया इस तरह की होगी, अगर इन्हें मुख्यमंत्री पद से हटाया जा रहा है योगी जी को, तो हमारे सभी संत महात्मा पूरे देश के, प्रदेश के और सभी युवा इन्हें प्रधानमंत्री के रूप में देखना चाह रहे, तो यहाँ से हटाओ, प्रधानमंत्री की इन्हें नियुक्ति करा दो। इसलिए तो हम सब तैयार हैं। अगर ऐसा ना करा तो इतना तकड़ा विरोध प्रदर्शन होगा कि उन्हें पार्टी को झेलना भारी पड़ जाएगा।
योगी जी को मुख्यमंत्री पद से हटाया जाता है और उन्हें प्रधानमंत्री नहीं बनाया जाता तो संत लोग धरना प्रदर्शन करेंगे, लखनऊ घेरने का काम करेंगे और एक बड़ा विरोध जाहिर करेंगे। Adesh Saini, news world India, Muzaffarnagar.
अगले साल होने जा रहे विधानसभा चुनाव में BJP को पश्चिम uttar pradesh में दिक्कत आ सकती है और उसकी वजह है छह महीने से जारी किसान आंदोलन। लेकिन कोविड 19 पर काबू पाने के लिए वाराणसी में बने कमांड सेंटर का दायरा सिर्फ शहर या जिले तक सीमित न होकर पूरे पूर्वांचल में फैला नजर आ रहा है। वैसे तो yogi adityanath uttar pradesh के मुख्यमंत्री हैं, लेकिन उनका भी प्रभावी क्षेत्र पूर्वांचल है, ना कि पश्चिमी यूपी। पूर्वांचल में arvind sharma के बढ़ते दखल का आलम यह है कि आसपास के 17 जिलों में जिलाधिकारियों को कोविड कमांड सेंटर को लेकर निर्देश वो देते हैं। वाराणसी जैसा ही कोविड कमांड सेंटर उन जिलों में भी बनाए जा रहे हैं और कोविड कंट्रोल को लेकर रोजाना एक एक्शन प्लान भी तैयार होता है और शाम तक प्रोग्रेस रिपोर्ट भी भेजनी होती है। ये जरूर है कि arvind sharma के साथ साथ जिलाधिकारियों की तरफ से मुख्यमंत्री कार्यालय को भी प्रोग्रेस रिपोर्ट की कॉपी भेजी जाती है। बावजूद इसके arvind sharma जहां भी जैसी जरूरत होती है ऑक्सीजन सिलेंडर और कंसंट्रेटर के भी इंतजाम करते हैं और इस बीच में दौरा भी वो करते रहते हैं। देखा जाए तो yogi adityanath का भी दबदबा उन्हीं इलाकों में ज्यादा माना जाता है जिस पर फिलहाल arvind sharma की नजर है। राजनीति को अलग रखकर देखें तो एक तरह से arvind sharma yogi adityanath की मदद ही कर रहे हैं। जिन बद इंतजामियों और कोरोना संकट में बेकाबू हो चले हालात को लेकर सीएम yogi adityanath निशाने पर आ गए थे, arvind sharma उन इलाकों की गड़बड़ियों को ही दुरुस्त कर रहे हैं। ऐसा करना फायदा तो yogi adityanath को ही होने वाले चुनावों में मिलना चाहिए, लेकिन राजनीति में जो ऊपरी तौर पर देखा जाता है वैसा होता हुआ बिल्कुल भी नहीं नजर आता। अगर इसी मामले को राजनीतिक हिसाब से समझें तो arvind sharma उन चीजों को सुधार कर ट्रैक पर ला रहे हैं जहां yogi adityanath फेल हो गए थे। मतलब यह है कि arvind sharma प्रशासनिक मामलों में yogi adityanath पर भारी पड़ रहे हैं। भले ही ऐसा arvind sharma के पुराने अनुभव के बदौलत हो रहा हो, लेकिन मैसेज तो यही जा रहा है कि arvind sharma का कामकाज सीएम yogi adityanath से बेहतर है। ये है इंडिया में आज के लिए बस इतना ही। अगली बार फिर हाजिर होंगे किसी नए मुद्दे के साथ। आप देखते रहिए News World India।